आज के जितने भी बौद्धिस्ट हैं, ये सब बौद्ध धर्म के नाम पर अधिकतर इसमें से धंधा चलाने वाले व्यक्ति हैं। कैसे? उनसे पूछो बुद्ध के पंचशील मार्ग क्या है? तो बुद्ध के पंचशील मार्ग क्या बताएँगे? पहला मार्ग क्या है? हिंसा ना करना। दूसरा, चोरी ना करना, व्यभिचार ना करना, झूठ ना बोलना, मदिरा का सेवन ना करना। अब आप पहला ही मार्ग को ले लीजिए, इसमें से हम चार मार्ग को छोड़ देंगे, सिर्फ़ पहले मार्ग की बात करेंगे। हिंसा ना करना, अर्थात किसी जीव की हत्या ना करना, किसी को परेशान ना करना। और हिंसा ये भी हुआ कि किसी के खिलाफ अपशब्द ना बोलना, ये भी तो हिंसा की श्रेणी में आता है। अब आप जितने भी बौद्धिस्ट ले लीजिए, आप देखिए कि नेपाल के बौद्धिस्ट को देख लीजिए, भूटान के देख लीजिए, जापान के, और आप इधर देख लीजिए श्रीलंका के बौद्धिस्ट को और चाइना के बुद्धिस्ट को देख लीजिए, सबके सब एक बौद्धिस्ट में क्या है, एक चीज कॉमन है, एक चीज सामान्य है, क्या है कि सबके सब मांस का सेवन करते हैं, सबके सब हिंसा करते हैं, सबके सब हिंसा करते हैं। और बुद्ध का मार्ग क्या है? पहला मार्ग यह है कि हिंसा ना करना। बौद्ध का एक संन्यासी होने का पहला मतलब क्या है? हिंसा छोड़ना। और वो पहले मार्ग में ही हिंसा पकड़ लिए, हिंसा कर रहे हैं। और भारत के बौद्धिस्टों को देख लीजिए, अगर वो मांस नहीं खाते हैं, अधिकतर मांस नहीं खाते हैं, तो किसी दूसरे धर्म के, के खिलाफ बुरा बोलते हैं, तो बुरा बोलना, बुरा सोचना और बुरा करना भी तो हिंसा की श्रेणी में आता है। अर्थात वो सब नकली बौद्धिस्ट हो गए। बौद्ध का मार्ग अर्थात बुद्धि का मार्ग, कहाँ से उनके अंदर बुद्धि है? दूसरे को, दूसरे धर्म को नीचा दिखाने में लगे हुए हैं जितने भी बौद्धिस्ट हैं। आप देखिए सबके सब गलत बोलते हैं दूसरों के खिलाफ, दूसरे धर्म के खिलाफ। आप देखिए ये सब करते हैं कि नहीं करते हैं? आप देखिए अपने नेत्रों से ही देख लीजिए। कभी आप जाइए नेपाल जाइए, भूटान जाइए, वहां तो भारतीय लोग जा सकते हैं ना, वहां पर देखिए, चाइना में देखिए, जापान में देखिए, सब क्या हो रहा है, जितने सारे बौद्धिस्ट हैं सब क्या कर रहे हैं, सबके सब हिंसा का कार्य कर रहे हैं, सबके सब मांस खा रहे हैं। और अधिकतर को किसका मांस खाते हैं? सुअर का मांस खाते हैं सब अधिकतर। क्या वो सब जीव नहीं है? किसी जीव की हत्या करना कितना अपराध है? बुद्ध ने सिर्फ इतना छूट दिया था कि ठीक है आपके पात्र में आ गया, पर आप मरे हुए जीव का मांस खा सकते हैं, कोई बात नहीं। पर आप देखिए क्या इतना सारा जीव मर रहा है कि सबके सब मरे हुए जीव का मांस खा रहे हैं। और बुद्ध ने ये तब कहा था जब आप जंगल में हो, और जंगल में क्या है, सब्जियां नहीं होती अधिकतर, मरे हुए जीव कभी कभी मिल जाते हैं, तब बुद्ध ने तब की छूट दी थी। लेकिन आप समाज में रह रहे हो अभी, आप एक शहर में रह रहे हो, एक अच्छे क्षेत्र में रह रहे हो, आपको सब्ज़ियाँ मिल जाती हैं, तो आपको मांस खाने की क्या आवश्यकता? पर आपने पंचशील मार्ग के पहले सिद्धांत का ही अनुसरण नहीं किया, उसी का तिरस्कार कर दिया, आपने हिंसा किया। तो क्या आप एक बौद्धिस्ट कहलाने लायक हैं? बुद्ध के पंचशील मार्ग में से पहले मार्ग में ही आप डगमगा गए, आपका पाँव टिक नहीं पाया। क्यों? क्या आप में इतना बोध नहीं है? पैर हिल गया ना कि आपके जबान का स्वाद अधिक है, आपका ज्ञान है ही नहीं, है? आपके इंद्रियों पर आपका नियंत्रण नहीं है? क्या आपकी जीभ पर आपका नियंत्रण नहीं है? अगर आपके जीभ पर आपका नियंत्रण नहीं है, आपके मस्तिष्क का नियंत्रण नहीं है, तो आप कैसे बुद्धिस्ट? बुद्धिस्ट का मार्ग अर्थात बुद्ध का मार्ग, कैसे बुद्धिस्ट हुए आप? इसका अर्थ यह हुआ कि आप बुद्धिस्ट नहीं है।